जैहनमान जैश्रीराम मंगलवार व्रत कथा एक समय की बात है एक ब्राम्मण दामपत्ती की कोई संतान नहीं थी जिस कारण वह बेहत दुखी थे एक समय ब्राम्मण वन में हनमान जी की पूजा करने के लिए गया वहां उसने पूजा के लिए साथ महावेर जी से एक पुत्र की कामना की घर पर उसकी इस्त्री भी पुत्र की प्राप्ती के लिए मंगलवार का व्रत करती थी वह मंगलवार के दिन व्रत के अंत में हनमान जी को भोग लगा कर ही भोजन करती थी एक बार व्रत के दिन ब्रामणी ना भोजन बना पाई और ना ही हनमान जी को भोग लगा सकी उसने प्रण किया कि वह अगले मंगलवार को हनमान जी को भोग लगा कर ही भोजन करेगी वह भूखी प्यासी चाह दिन तक पड़ी रही मंगलवार के दिन वह बेहोस हो गई हनमान जी उसकी निष्ठा और लगन को देखकर प्रशन हुए उन्होंने आसिरवात स्वरूप ब्रामणी को एक पुत्र दिया और कहा कि यह तुम्हारी बहुत सेवा करेगा बालक को पाकर ब्रामणी अतिप्रशन हुई उसने बालक का नाम मंगल रखा कुछ समय उपरांत जब ब्रामण घर आया तो बालक को देख पूछा कि वह कौन है पत्नी बोली कि मंगल वारवरत से प्रशन होकर हनुमान जी ने उसे यह बालक दिया है ब्रामण को अपनी पत्नी की बात पर विश्वास नहीं हुआ एक दिन मौका देख ब्रामण ने बालक को कुए में गिरा दिया घर पर लोटने पर ब्रामणी ने पूछा कि मंगल कहां है तभी पीछे से मंगल मुश्कुरा कर आ गया उसे वापस देख कर ब्रामण आश्चर चकित रह गया रात को हनुमान जी ने उसे सपने में दर्सन दिये और बताया कि यह पुत्र उसे उन्होंने ही दिया है ब्रामण सत्य जानकर बहुत खुश हुआ इसके बाद ब्रामण दामपत्य प्रतेक मंगलवार को व्रत रखने लगे जो मनोस्य मंगलवार व्रत कथा को पढ़ताया सुनता है और नियम से व्रत रखता है उसे हनुमान जी की कृपा से सबकष्ट दूर होकर सर्वशुक प्राप्त होता है और हनुमान जी की दया के पात्र बनते हैं जै हनुमान अगर आप लोगों को ये छोटी सी कथा अच्छी लगी हो तो प्लीज कमेंट करें लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें राधे राधे जै हनुमान जै श्री राम श्री बनते हैं